Welcome my YouTube channel and आज हम देखने वाले हैं विस्थापन और दूरी में अंतर। तो चलिए देखते हैं कि विस्थापन और दूरी में क्या अंतर है। तो जो विस्थापन है, फर्स्ट नंबर दिया हुआ है, यह दिए गए समय अंतराल में वस्तु के स्थिति निर्देशांकों के अंतर के तुल्य होता है। अर्थात जो विस्थापन है, जितना आपको समय दिया जा रहा है, आप उस वस्तु की स्थिति जो टाइमिंग है, किस प्रकार से कहाँ तक उसको ले जाती हो, तो उन दोनों के बीच का जो गैप है, अंतर है, उसी को बोलते हैं विस्थापन। और दूरी, यह दिए गए समय अंतराल में वस्तु द्वारा तय किए गए पथ की लंबाई के तुल्य होती है। मान लो आप कहीं जा रहे हो, ठीक है, आप किस समय निकले हो और कितने समय पहुंच रहे हो और कितनी दूरी जानी है, कितनी दूर जानी है आपको, तो ये जो समय लग रहा है, कितनी दूरी उस समय के अंतराल आप तय कर रहे हो, वो उसकी क्या होती है, तुल्य होती है, तो उसी को बोलते हैं दूरी। ठीक है, इन दोनों का डिफरेंस आपको पता चल गया होगा। चलिए देखते हैं दूसरा, जो विस्थापन है एक सदिश राशि होती है, जबकि इसके विपरीत यदि हम देखें तो दूरी यह एक अदिश राशि होती है। तो ये दो अंतर हो गए। अब जो तीसरा है, विस्थापन धनात्मक, ऋणात्मक या शून्य हो सकता है। ठीक है, तो विस्थापन धनात्मक, ऋणात्मक या शून्य हो सकता है, और लेकिन जो दूरी है सदैव धनात्मक होती है, क्योंकि आप मान के चलो अपने घर से निकलते हो, कहीं जाना है वहीं जा रहे हो, ठीक है, तो आप क्या कर रहे हो, वहाँ से आगे बढ़ रहे हो, तो आगे बढ़ रहे हो मतलब कवर हो रहा है, तो धनात्मक की ओर बढ़ रहे हो, ना कि आप वापस आ रहे हो माइनस की ओर। ठीक है, इसलिए दूरी सदैव क्या होती है, धनात्मक होती है। चौथा नंबर, विस्थापन वस्तु के पथ की प्रकृति पर निर्भर नहीं करती है। ठीक है, तो विस्थापन वस्तु के पथ की प्रकृति पर निर्भर नहीं करती है, लेकिन दूरी वस्तु के पथ की प्रकृति पर निर्भर करती है। कि मान के चलो आप जितना दूर जा रहे हो, ठीक है, उन दोनों का गैप कितना हो रहा है, ये उस प्रकृति पर निर्भर करती है। तो दूरी वस्तु के पथ की प्रकृति पर निर्भर करती है। तो ये थी विस्थापन और दूरी में अंतर। Thank you.